नमस्कार मेरा नाम है सुरेंज कुमार और आप सभी का दक्सनाई क्लास्रूम पे पार्पुन है बहुत बहुत सबस्ports करेंगी पेपर वन उस सबार्पंपनर करनाँए में और सेक्षन 3 और सेक्षन हुआ हुआ है पार्ट वन में सेक्शन वन है थर्टी मार्क कोशन है तैन कोशन है और यह मुल्टिपल करेक्ट वाले टैन कोशन है और इसके बाद अगर आपन चलेंगे सवाल नंबर 11 से यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे सब्सक्राइब करते हैं सवाल से सवाल नमबर एक और यह सवाल अगर आप समझ जाएंगे कि बहुत ही सस्ता सवाल है इस तरह का एक स्फेर रखा हुआ है सब्सक्राइब कर रहा है एहां पर सब्सक्राइब कर देखे सब्सक्राइबिये की यहां तरह Лग रहा हैặt़्य सब्सक्राइब का जाएंगा अगर की से यह वाला देखाएग्भाव देखिएगा तो आपको ऐसे वी से इधर जाता हुआ और ओमेगा से घूंता हुआ दिखाई देगा है ना करता हुआ जा रहा है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको सवाल को बोलेंगे तो प्योर्ली रोज कर रहा है इसका मंद तो प्योर्ली घूम रही है अगर मैं ध्यान से देखेंगे तो मुझे सेंटर की रफ्तार दी हुई है यह पर्पेडिकुलर दूरी क्या हो जाएगा तो बहुत अगर मैं यहां से देखूं तो इस एक्सिस के अबाउट वह ओमेगा से घूम रहा है यह रफ्तार वी दी गई है औ से मेरे पास ओमेगा की वेडियो आजाएगी रूट टू वी डिवाइड़ वाई रूट टू वी डिवाइड़ वाई आर आपको ऑप्सन नमबर बी में दिखाए जेगा तो आप इस्टेंटेनियस एक्सिस और रोटेशन की कॉंचर्प से बढ़ी आसान इसे निकाल लेते अब आपको डेमबास के लिए कुछ-कुछ बुचाओगा जैसे ये वाले पॉइंट की रफ्तार क्या होगी तो ये वाले पॉइंट की दूरी क्या हो जाएगी आर प्लस आर वाई रूट टू तो वाले पॉइंट की रफ्तार आपके लिए हो जाएगी ओमेगा एंटू ब सब्सक्राइब हो गया है यह वेल्यू आप क्या रही है रूट 2 प्लस 1 इंटु फ्लस 1 इंटु वी है तो वहां से क्या पास हो रही होगी इंस्टेंटेनियस एक्सिस वाप रूटेशन वाकि आपको कोई भी पॉइंट पूइंट पूछा जाए उसकी रफ्तार आप पता नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह एक्सिस के अबाउट बोड़ी का हर बिंदो प्योर रूटेशनल मोशन कर रहा होगा और ओमेगा आपके पास य पॉइंट की यह वाली एक्से से प्रपेंडिकुलर डेशन निकाल लीजिए और आगे बढ़ जाए इस तरह से सवाल नंबर बन था आहां यहां पे खतम होता है आगे बढ़ती है सवाल नंबर टू पे सवाल नंबर टू बहुत ही सस्ता है यहीं भी बता सकते हैं बोड़ स इस केपैसिटर एंड की बैटरी से कनेक्टेड हैं नाओ प्लेट्स आप केपैसिटर पूर्ड पूल स्लाइटली अपार अगर इसकी प्लेट्स को आप इधर बढ़ाए तो सी की वेल्यू क्या होगी मैंने का के एपसालनोट एवाइडी इनमें से कौन सी वेल्यू बढ़ जाएगी का बीच का सेप्टरेशन जो है यह वाला बढ़ जाएगा तो यह पाएगा अगर आप ध्यान चीए अगर भाइंगे अगर आप धियां से देखेंगे तो क्या पाएंगे अब बोल रहा है कि energy stored in capacitor के साथ क्या होगा मैंने का उसके cross potential drop क्या है वी है वो तो constant ही energy आप भी क्या होती ही मैंने का half cv square अब अगर आप c को कम करिएगा तो u क्या हो जाएगा यू भी कम करेंगे तो उसके अंदर की stored energy जो है हाप cv square यू है वो भी आपका कम हो जाएगा बहुत बढ़ी आवाई सा potential difference across the plate is increased मैंने का वो तो constant ही पहला option आपका गलत हो गया है यहां पे दूसरा option बोल रहा है energy storing capacity decrease मैंने का सत्य वसं बचन है आपके तक क्या पैसितन है capacity बढ़ गया तिसरा option है नहीं सी घड़ गया है गलत है और d option आपसे बोल रहा है battery gains energy during the process battery gains energy during the process is why energy कम होई है तुब energy कहा गई होगी battery के अंदर गई होगी अरे है यह नहीं है बहुत बढ़ी आवाई साम को तो यह बात सही है मतलब इसने energy supply किये तुब energy battery में गई होगी और मतलब इसमें कुछी loss हो गया होगा तो यह option बोल रहा है B and D आपका correct answer पूद आएगा तो यह था सवाल नमबर 2 आई इसको थोड़ा साफ कर देते हैं और फिर बढ़ते हैं सवाल नमबर 3 देखें नहीं हो गया बाई साब देखिए तरह सवाल नमबर 3 आपसे क्या बुन रहा है सवाल नमबर 3 जो है न उसको मैं redraw कर रहा है मुले फूटो दिया हुआ है बहुत ही सवाल है अगर आप ध्यान से देखेंगे सवाल नमबर 3 को मैं redraw कर रहा है बैटरी हमको नहीं दी हुई है और लेकिन यहां पर 4 ohm का रेजिस्टर लगा हुआ है यह 4 ohm का रेजिस्टर है और यह यहां से जा रहा है 20 ohm के अंदर और यहां पर 100 ohm है और यहां पर आपके पास है 25 ohm है और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप यह पाएंगे कि यहां पर बैटरीर मलब यह कर करना है यह दिया हुआ कि यह 4 amp यहां से गया होगा और यहां पर है 6 ohm के और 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 गर्यां अपने गुल के प्यूंद नहीं चैर एक अपका cc और यह प्यूंत को मेंट बूँल सकता हूं तो अगर आप और रटर की बात करेंगे किसकी और रटर है अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यहां पर 6 और 4 हो गए 10 और इनका एक्विलेंट निकालेंगे तो टोटल आर एक्विलेंट निकाला जा सकता हो 20 आ रहा है कैसे निकालिएगा इनका तो आपके लिए 20 होगी अच्छा 20 इंटू 4 करियेगा तो इसका मदब यह एक्विलेंट गी और यह अगर एक्विलेंट गी है छे और चारों के दस इनके क्रॉस ड्रॉप की कितना हो गया है दस इन्टू चार इनी 40 यहां और यहां करसम देखा जाए तो 40 यहां ड्रॉप हु यहां होगा और इसमें करंट निकाला है तो इसमें क्या आ जाएगा और अगर आप ध्यान से देखें तो बागी वाले करंट भी आप बढ़ी आसानी से निकाल सकते हैं यहां आपको 40 डिवाइड़ेड वाइंड्रेड करियेगा तो यह आपका यहां का आ जाएगा कितना आ जाएगा और इस वाले केस में क्या आ जाएगा आपके लिए 40 डिवाइड़ेड वाइड़ेड वाइड वेंटी फाइव है तो नीचे आप 10 से डिवाइड कर दीजिए इसको 400 कर दीजिए तो कितना आ जाएगा यह एक मैस चार जाता है तो 16 16 16 16 बटा दस यह नहीं 1.6 आ ज बीदा अच्छ अंड्रेड को लगा हुआ है हम मतलब यह और दूसरावाला जो है अगर आप अच्छक के बीच में किटना जारा है और इदर से अगर आप यहां से अगर तुआ अलेपर वाले पोटोड़ों का देदिए गा इदर से फूर आ रहा है है ना और इधर क्या जा तो आपको करुदिन वायर एक दिखाई को कि बैंटरी किसफीर आप फोदि निए और घ्लिक वाइर निकाल लेजी और यहां आपके पास है और यह आपका जो है है और यहां से यह आपका कितना हो गया है और इसको कर दीजिए यहां पे आपके पास क्या है तो अब आप ध्यान से देखिएगा देखियें तो होगा क्या, होगा क्या, कि ये 20, 100, C ये वाला पॉइंट है, और A ये वाला पॉइंट है, B कौनसा वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, इधर से 4 एंपियर आ रहा था, A, B में हमने 2 डिसाइट कर लिया, A, C में कितना गया है, A, C में आपके लिए 2 गया है, तो य अगर आपका यहां से यहां से 0.4 आ रहा है यह कि यह 2 हो गया और यह 0.4 हो गया तो इधर से और क्या होगा और एंड बी यहां पर इमान लेजिए मलही की जगह टू और यह 0.4 तो यहां एड होगी कितना आ गया 1.6 यह एड होगी कितना हो गया फोर एंपियर हो गया यहां से निकल गया होगा तो अगर आप ध्यान से देखिएगा 0.4 इदर चला गया तो 1.6 इदर गया होगा वही 1.6 एड होके अब हो गया इस पूरा कारिग्रम आपके पास हो गया क्या अब आपसे पूचाए कि एमेर बैटरी इस एटी करेंटीन एबी करेंटीन एबी इस टू करेंट इन सीडी सीडी में कितना है भाई 2.4 और करेंट कितना नो करेंट फ्लो इन सीडी गलत बात है गलत बात है भाई तो कहां कौनसे अंकर सही होगे आपकी A, B, C, D अंसर आपका गलत हो गया चलिए आगे बठें सवाल नंबर 4 की चलिए सवाल नंबर 4 बड़ा ही सस्ता है तो यह भी बता दुपते हैं तरहां से देखिए सवाल नंबर 4 में अगर आप देखिएगा तो क्या पाएंगे कि भाईसा भी बैलेंस्ट वी इस्टान ट्रिच है ना यहां पे क्या लगा हुआ है मैंने का यहां आपके पास Rx लगा क्या होगी मैंने का वन मीठर में से घटा देंगे वन माहिनस एक सब्सक्राइब क्या होना चाहिए और एक सब्सक्राइब को निकालना क्या है और आपको सवाल में दिया गया है और आपको कितने हुए 20 cm दी हुई 20 प्लस माइनस 0.1 तो 20 हो गई 1 माइनस x यानि सेंटिमेटर दिया है 1 मीटर माइनस 20 सेंटिमेटर इस एक सेंटिमेटर दी 1y4 आ गया है उदर ले जाहिए गर 254 हो जाएगा यह आपको 5 ओम आता हुआ दिखाई देगा है कि नहीं यह आ इंटो x अपॉन 1-x तो आर तो constant है इसको differentiate कर दीजिए तो इसको क्या लिख सकते हैं डेल्टा आर x divided by मतलब इसको अगर डिफ्रेंटियेट करिएगा आर इज़र ले जाए आई तो इसको अगर आप डिफ्रेंटियेट करिएगा डेल्टा एक तो यह वाली वेल्यू क्या र किसका होगा 1-x का होगा divided by अगर आप यहांच देखिए तो 1-x का whole square है न तो अगर आपको maximum निकालना है तो आप add कर दीजिए का बाकि आप 1 दिया हुआ x दिया हुआ सारी वेल्यू यहां पे रख दीजिए आर आपको दिया हुआ दब आप सारी वेल्यू रख रहे हैं तो आपको डेल्टा आर एक्स की वेल्यू दिखाए दे रही 0.3 ओम है तो ऐसा आपको कॉंचे अप्शन दिखाए देगा option A में आपको दिखाए देगा बागी आपको fractional error और दूसरी वाले एरर की वही आर एक्स को कहां रखाज है अलंगी यह तो आपने पढ़ाई होगा वो अब आपको गया वाइस सवाल सवाल के अंसर करेक्ट कौन से होंगी A,C and D रिक्रेक्ट हो जाएं एक सस्ता सवाल था बहुत जादा डिखिकल्टी वाली बात इसमें हैं आए आगे पढ़ते हैं सवाल नंबर 3 पार ने सवाल नंबर 4 के बाते सवाल नंबर 5 को आप मोल आको कितना है और 1 दिया है कैसे कर रहा है कि इस इकल टो के 2 की पाँए और THE es तो अगर आप ध्यान से देखिएगा, तो आप कैसे इसको ला सकते हैं, PV की फॉर्मेट में, तो V is equal to K, T की पावर आपको 2 by 3 दिया हुआ, तो V is equal to K, और T को आप क्या डाल सकते हैं, यहां से PV divided by R की पावर 2 by 3, तो अगर आप ध्यान से देखिएगा, तो यह सब कॉंस्टेंट आजाएगा इधर, P की पावर आएगी, P की पावर अगर आप ध्यान से देखिए, तो 2 by 3 आ रही है, मतलब यह कि V is equal to K, P, यह T की वेरीव क्या डाल सकते हैं, PV divided by R की पावर आपके पास क्या होगी, 2 by 3 आ है, अब आप ध्यान से देखिए, तो P की पावर आपके लिए कि कितनी आ रही है, 2 by 3 आ रही है, और V की पावर क्या होगी, मैंने का, इधर आपके पास 1 है, और इधर क्या आ गई है, V की पावर आपके लिए V की पावर आपके लिए आ गई है V की पावर आगई है यहां से 2 by 3 हो जाएगा और यहां से 1 है Is equal to किया आ गया आपके लिए Some constant आ जाएगा तो हमको लगता है कि यह P की पावर 2 by 3 V की पावर minus 1 by 3 आ रहा क्या आ रहा है 2 by 3 क्या कर रहा हूं कि क्यूब ले रहा हूं दोनों साइड तो P स्क्वार इंटो V की पावर माइनस 1 इस इकल तो क्या आगया आपके लिए सम्कॉंस्टेंट के डैस फिर से मैं उसका 1 रूड ले ले लेता हूं यह आजाएगा P और यह आजाएगा 1 बाई 2 इस इकल तो प्रफिए डबल डैस कुछ कॉंस्टेंट आ गया है मेरा अल्टिमेल टार्गेट था कि पीवी की पावर एक से इकल टू इकल टू कॉंस्टेंट की फॉर्म मैं ले आऊं ताकि मुझे गया है और यह आपका R 1 प्लस 1 बाई 2 हो गया है इसको आप सॉलल कर रहे है तो हम यह वाली एक वैडियो थरीन आरवाई शेक्स की हो गई है और आपसे क्या पूचा गया है है ना मलब दो है क्यों स्वाइब अब आपको पूचा गया है साइज की कितना हीट जरूरी पड़ेगा हीट एब्सवर्ड भाइंट भी गया सिंदा वो प्रॉसेस तो भाई सब क्यू निकालना है q is equal to delta q is equal to nc dt nc dt delta t n की वेल्यू आपको बन दीए c की वेल्यू 13r by 6 है और temperature की कितना चेंज होगा यह अपने को कहां से पता लगेगा temperature change by 60 k यानि यह 60 आपको दिया हुआ है तो यह 10 हो गया लाला सब्सक्राइब करने वाला नहीं है तो वैसे ही कहले है तो आपको कौन से ओप्सन करेक्ट आते हुए दिखाए देने एबी ठीक हो गया और c भी यहां पर आपको ठीक होता वह दिखाए दे रहा है तो आपका आंचर हो जाएगा a b and c a b and c a b and c d option क्या हो जाएगा यहां पर गलत हो जाएगा क्योंकि जब c सही होगा तो d possible नहीं है तो एक सस्ता सवाल ना कुल मिला के आपको pv k power x के format मिलाना था बाकी तो आप आरा 6 को देखिएगा सवाल नंबर 6 को सवाल नंबर 6 को देखेंगे तो आप पाएंगी कि इसमें दो वायर है और जिनका ग्राफ आपको दिया हुआ है कि मतलब यहां पर आपको यह बोला गया कि भाई सब आई 1 रखा गया है आई 2 रखा गया है पीच में कहीं पर मेंगनेटीक इस यह इसा मतलब क्या है कि एक में अगर इदर में इद्वारे में इदर होना ही पड़ेगा ता कि यह भी अंदर आए और यह बहुना रही और बढ़ना क्या होगा जी ओघनेंगें दिखाई नहीं दे रहा है तो मान लेजी है कि यह वाले दूरी आपकी मालब क्या है क्यी यह वाला क्या हो जाएगा डी माइनस एक अब दोनों के कारण एड हो रहा होगा तो किसी भी X पे अगर आपको बी निकालना है तो इसके कारण आजाएगा आपके पास 2Pi X है और इसका क्या आजाएगा मुझे मिनिममम चाहिए तो मैं क्या कर दीजिए आप देखेंगे X की वेल्यू क्या रही है वहां से सॉल करके आपको मिनिममम आता होगा दिखाए ते रहा इसा दिया हुआ है और यह दिया हुआ है कि आईैप इस आउप पची अपची आप देखें आप देखेंगे हम बिल्कुर लिए ओपोचितों और वागिए वो इन साइड वाले ग्राफ से सप्पारस कर सकते हैं क्या यूज़नी पाम-गार्वे जिस डिर्ज्टन में आपके पास धारए है यार ःधियों फिंगर्स स्ट्रेत चेज इस पॉइंट पे आपको मैंनेटी फिल निकालना है तो हम यह आपको दे देगा अब आप बहुत जस्ट पास में रहेंगे एक्स की वेलुक बहुत कम रखेंगे तो यह किदर की जाता हुआ देखाई देखाई इसलिए आप देखेंगे तिनकी पास में जो है वह इंफिनिट यह आपको यह देखना है कि यह आपके पास क्या है यह आपके पास एक्स है और यह वाई है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप यह पाहेंगे कि आई1 आई1 वो यहां वाले की पास है यह वाले की पास है तो अगर आप ध्यान से पाएंगे इसके आसपास जो और चाहएं जोहक Later suicide Скिछ on तो यहां और इसके कारण क्या आएगा यहां पर यहां और यहां जो डिरेक्शन आपको चेंज होती हुए दिखाई दे रही होगी और इसके वह आसपास देखेंगे तो क्या होगा उपर की तरफ आपको आता हुआ दिखाई दे रहा होगा है कि नहीं है इदर उपर की तरफ सब्सक्राइब दिखाई दे रहा है तो आई बनाया है यह ओप्सन ए में दिखाई जाए जाए आपको और इसका में आप्सन ए सही होगे तो दी पकाई गलत हो गया तो करेक्स ऑप्सन हो गया आपके एंड भी हो गया है तो यह था सवाल नंबर 6 आए आगे बढ़ते हैं सवा कि आपको सवाल नंबर 7 कि सवाल नंबर 7 ऐसका कनेक्टेड है किस से कनेक्टेड है वह एक इंड़क्टर से कनेक्टेड है उसका क्या है आपके लिए और इसमें रहा है ल है ना साथ ही इसके पास होगी तो सासी सवार होगा ुद्र और क्यों सीनोब गापीदा आना सिर्म आलना ची Depresiva समया हैं श्रायब कुछвол का यहां डिया हुआ हैливо नोट है क्यू नॉट का स्क्वेर भाई 2C से आपको क्यू जो है ये क्यू नॉट जो है वो कौन सा है क्यू मैक से कहां आया हुआ हुआ है तब पूरी की पूरी पूरी एनर्जी एलेक्टिक फिल्ड में क्यू नॉट साइन ओमेंगाटि पहला ऑप्शन बोल रहा है को सो मेंगाटि गलत पहला ऑप्शन गलत दूजरा बोल रहा है टी जो तो रहेगी आपके पास किसी भी टाइम पर क्यू स्क्वेर बाई 2C और मेंडिक फिल्ड में रहेगी हाफ ल आई स्क्वेर ये वेल्यू क्यू नॉट ये डाल दीजिएगा तो ये क्यू नॉट का स्क्वेर आपको साइन स्क्वेर ओमेगाटि डिवाइड़ वाइए लसी इंटू क्यू नॉट का स्क्वेर ओमेगाटि आता हो दिखाई दे रहा है तो ये लसी और ओमेगा स्क्वेर खतम हो जाएगा क्यू root of LC यहाँ पर डालिएगा LC यहाँ पर डालिएगा omega की value 1 upon under root of LC है जब तो इसको solve करेंगे तो यह value आपके लिए इसको value डालने पर यह value आपकी 10 square 5 by 3 आरी यहनि root 3 का square यहनि कि यह value आपके लिए 3 आ जाएगी तो यह 3 raise to 1 वाला जो option है आपका सई हो जाएगा जोगी option होगा C में और वही इस एक current option है इस वाले सवाल का आएए आगे पढ़ते हैं सवाल नमबर 8 की ज़एगे क्या है सवाल नमबर 8 ज़रा ध्यांच देखी सवाल नमबर 8 सवाल नमबर 8 को अगर आप ध्यांच देखेंगे आप यह पाएंगे कि हमारे पास एक pendulum है मरदू pendulum है इसका mass m है और इसका mass क्या है इसका भी mass m है लंबाई इसकी L है इसकी क्या है और दू एंगल आपको यहां पर बनते हुए दिखाए दे रहे हैं यह आपके लिए धीटा वां है और यह वाला एंगल क्या है आपके लिए धीटा तू है और आप ध्यां से देखें लिए वह जो फिन टीटा 1 ऑन पी नहीं बहुत ही स्मॉल है तो पहला ऊप्सम घलक हो जाएगाए का सब्सक्राइब कर देंगे विलॉसिटी को एचेंज कर देंगे वापस यहां से यहां जाएगे तो इसका आधा टाइम पिरिड हो जाएगा यहां वापस आएगा यहां से सब्सक्राइब करेक्ट रुकता हुआ दिखाई देगा अच्छा बहुत बढ़ी है पहला बोल रहा है कि अगर थीटा वन जो है थीटा टू से बढ़ा प्रिजुटी लेफ्ट ऑफ द लाइन नहीं वे राइट में हो रहा है तो आसनी से देख से चलिए आगे बढ़ते सवाल सवाल नमबर नाइन क्या है जाए चबक सवाल है यहां पर यहां पर आप बोलेंगे जिसके साथ रेजिस्टर लगा हुआ है क्या पैसिटर जो है वह हंडेड माइग्रोफेरेड का है और इसमें करेंट आईवन चल रहा है और यह आपका हंड्रेड रूड थ्री ओम का है और इसमें आपके पास चल रहा है एक इंडक्टर मदब इंडक्टर आपको दिए हुई है 0.5 हैंडरी और यह आपको 50 ओम दिया हुआ है और यह पूरा जो खेला है वो किसे कनेक्टेड है यह आपका आई हो गया है और यह आपका जो है बैटरी है जो कि है आपके पास 20 हम दीद करता है इस वाले केसमें अगर इसमें आई लेंटू है इसमें potential lead करता है यानि जो बीच का angle आपका आने वाला है मतलब जो है वह आपके लिए कितना आने वाला है 45 degree और similarly अगर आप यहां पर देखिएगा तो यह angle जो है इस वाले case में क्या आजाएगा आपके लिए 100 और 100 रूट 3 और 100 रूट 3 तो एंगल कितना आता है इस वाले case में एकसी डिवाइड़ वाइड़ थीटा इस अलपा इस टैन एकसी टैन इंवर्स ऑफ एकसी आर आजाता है तो वन अपॉन रूट 3 आ गया इसका थीटा की वेल्यू कि कितने हो गई है थीटा की वेल्यू आपके लिए 1 रू अबैड़ी पूछा गया है तो कि बैटरीया से हम बात कर रहे हैं तो यह पीछे है तो यह बैटरीया होगी मंदाब यह वोल्टेज हो गया है सरक्रित का एक आगे हो गया 45 और पीछे हो गया 30 डिगरी तो कुल मिलाके बाद यह वाइसाब की बीच का एंगल जो है हमने कुल क्या है किसमें होगा जिसमें जिसमें क्या होगा किसमें क्या होगा क्योंगी और शॉपर वाले में 30 दिखी इसको 40 कि यह इतना आप जाएगा 70 अधिक से 75 एध्या यहां आपको option B में लिखाए देगा तो आप इसको टिक करके आगे बढ़ सकते हैं आए आगे बढ़ते सवाल नमबर दस पे सवाल नमबर दस आपको सिस्टेम आप पार्डिकल का एक स्टेंडर्ड सवाल है खुब सारे सवाल आपने पहले दी कि यह उनके कुछ बहुत ज़्यादा मास M है यह A है यह आपका B है और यहां पर अगर आप ध्यांच देखिएगा तो एक मास M वाली गुलेट आ रही है वी नौट रफ्तार से और अगर आप ध्यांच देखिए तो पहले क्या होगा मैं जब फिक्सम यहां पर यहां नॉन इंपल्सी वोर्ट लग रहे हैं तो म मोमेंटम का अंदर वे संकार दीजिए एंवी नौट इस एकल टू टू एम वेलॉस्टी अब आपके सवाल इतना बचा है यह मास टू एम है एक दम चंपक सवाल ग्राउंड फ्रेम जे करिए या पर कोई सरी फ्रेम जे करिए यह वाला रफ्तार आपके पास वी नौट वा हो गया है और यह म हो गया है और दोनों की अफ्तार सेम सेम हो गया है सेम सेम होगी तो मोमेंटम लगा दिजी 2m इंटो वी नौट वाइंटू मस्ट पी इकवल टो 3m इंटू वी तो अगर आप ध्यांच देखिएगा तो अफ्तार कितनी हो जाएगी मैंने आप वी नौट divided by 3 हो जाएगी तो तो जो काइनेटिक एनर्जी कम होई होगी वो कहां गई होगी पोटेंजल एनर्जी की पॉम में गई होगी पहले काइनेटिक एनर्जी क्या हुआ करते थी वादवाली के कितनी है मैंने का 1 by 2 मास दोनों का दोड़िएगा 3 अजाएगा यह जो कम व पॉंगया हो से maximum compression हाफ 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 सारे कट गयें और यह वेडियो आपके लिए क्या आ गई है यह 2 आ गई है तो यह आप स्क्वेर बाइटू और यह वेडियो अगर ध्यान से देगेंगे तो अभी नौट स्क्वेर बाइब थी आजाएगा यह तीन से अगर आप ध्यान चे देखिएगा यहां पर और इसका लिचिए आप रूट इसका लिचिए आप रूट इसका लिचिए रूट लिचिए वी नॉट आ गया है और यह अंडर रूट कितनी होगी फाइनल में बाई के पास काइनटी एनर्जी जो है इसको घटाईएगा तो क्या आजाएगा वन बाई फोर वन बाई फोर एंडी नॉट का स्कॉर तो यह आपको ऑप्सन कौनसे में दिखाए रहा यह 4D में दिखाए रहा चारों और यहां पर करेक्ट हो जाए है सब्सक्राइब इस तरह से इतके सब्सक्राइब करेक्ट है और इस तरह से सवाल के सवालों पर चलिक्ष देखते हैं अपर इंधीज ड्याइक वाला सेक्शन और इसमें टौल दस सवाल आन। सवाल नंबर वन अगर आप देखें गा तो आप यूज कर सकते एक तो सुपरlove प्रिंसिकल यहां पर आप ऐसा देख लेजिए कि वाइसा एक यह जो भी प्लेट है यह कहां रखी हुई है यह आपके रखी हुई है मनलब यह साइड है यह दूरी माले जी आप यहांं पर जो भी पुटेंच आएगा वह इस बात पर डिपेंड दएगा वह इस बात पर कि टैसी दूसरे वाले case में आप देखिएगा जैसे वी नॉट दिया हुआ है और वी नॉट और मालेजी वी देस सिगमा दोनों केस में सेम है एक की वेल्यू पहले वाले में A square परपेंडिपलर दूरी जो है वह माल लेते अब आप दूसरे वाले case में देखेंगे, तो sigma तो वही है, area आपको क्या हो जाएगा, अगर इसको a माना है, तो वह अला item आपके लिए कि कितना हो जाएगा, 4a हो जाएगा, डिवाइड भाई पर्पेंडिकुलर दूरी, और पर्पेंडिकुलर दूरी की अगर आप बात करि हो जाएगा, यहाँ पर्पेंडिकुलर दूरी क्या हो जाएगा, 2r हो जाएगा, हमको लगता है सिग्मा से सिग्मा, और यह इसको एको मैंने a माना है, तो यह वाला खेला जो है, अगर आप ध्यान चाहिए, तो sigma a divided by r, और यहाँ पर सिग्मा इंटो a divided by r, तो r तो उपर सब्सक्राइगा, तो इस तरह से यह तो पहला सवाल है, वह आपका ऐसे हो गया, वैसे आप इसको कर सकते हैं, दूसरे सवाल में अगर आप देखिएगा, तो इक पोलोनियम है, जो विखर रहा है, सवाल आप पढ़ दीजिए, मतलब वह ऐसा टूल फूल रहा होगा, और सा सवाल को पढ़िएगा, तो इक तरीके के बारे में पता किया गया है, कि इस तरह से बनाप पॉसिबल मेथड़ को रिविलिंग प्रेजिए प्रेजिए नुकलियर फीपल्स इसलिए न्यूट्रॉन जो है, वह फीजन हो रहा है, वहार है पे और एक्सल अगर रेडियस आप पचास, मतलब पचास निकल रहे है पर सेकेंड एक डिस्टेंस ऑप हंडेड है, यह आपको हंडेड मीटर पर दिया गया है, मिसाइल है, एक जो एमिशन है, वह कितना निकाल रहा है, तू पॉइंट निकाल रहा है, और इस सारी जहनकारी आपको दी गई है, तो अगर आप गैट की बात करें, दी इन बाइटी की तो नमबर आप प्लोनियम जो टूट रहे है होंगे, यानлек की नमबर आप फीजन जो रहे हैं वोंगे, नमबर आप फीजन पर यूनित ताइन, यानि की अगर मैं निकंड भाई गर करतू लेम्टा इना इन तो ने नोट है किसी के आ नॉट्रों की बात करियेगा तो नॉट्रों यहां से कितने आ जाएंगे मैंने का वो इसकी रेट इसके 2.5 ताइम होगी 2.5 लेमडा नॉट नॉट इस भाई के निसेल वाले नॉट नॉट अब आप ध्यान से देजिएगा डिटेक्टर जो है वो यहां रखा हुआ वो कितना नॉट करेगा तो आपको क्या निकालना पड़ा इंटेंजिटी की तरफ से आप पाई डी स्क्वेर से यह पीचकी वाले तूरी से मदलब डिवाइड कर दीजिए और इसको क्या मान लेजिए यहां वाले सेक्शन का एरिया जो है वो आपका क्या हो जाएगा अब डिवाइ यह निकाल दीजिए नंबर ओफ न्यूट्राउंस न्यूट्राउंस निटेक्टेट बाई टिटेक्टर डिवाइड़ वाई क्या है तानी इसने हो रहे हैं दिवाइड़े पूरे एरिया फूर पाई डी स्कुर फैला दीजिए गा तो आपके पास यह वेल्यू आ रही तो फूर पाई डी स्कुर डी की वेल्यू क्या है रही है यह वाली दुरी में इतना जो एक पार यूनिटी एरिया पर जा रहे होंगे इस एरिया से माल्टिप्लाइब कर दीजिए गा तो आपको कुछ इन्फोर्मेशन दी हुई है मीन लाइफ आपको दिया हुआ है तो व और ये वेल्यू जो है आप यहां पर ढ़ल दिखेका तो अब को अन्फोर्म जो है वो विल्यूए k дополн नौट है म commissioner एंपट्ये एंट है उन्फोर्म इन्फोर्मेशन और प्टीए कhon फूर्मिनthe तो आपको सवाल में 6 into 23 दिये हुए हैं तो यह आपके लिए 849 यानिकि 8 मूल आपको आते में दिखाए देंगे तो ठीक तरीका है ठीक सवाल बन गया है मतलब या तो आपका क्या आगया है यहां पे आपके पास वह है वो टू के जी आगया है तो आपका अंसर हो जाए आए आगे पड़ते सवाल नंबर 3 तो देखें दरा क्या है सवाल नंबर थ्री सवाल नंबर थ्री में अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि ऊपर की तरब ऐसे भाग रहा है यहने अगर आप ध्यान चे देखेंगे अगर बात करें यहां तो पाई निकल रहा होगा लॉसली क्या होती अंडर रूडव तो जी इफेक्टिव इंटू एच होती एच आपको यह सवाल में दी हुए जी इफेक्टिव क्या ह पानी अगर थे इफटार फोर जाल यहां पर इसे निकल रहा है यह आंप्यों दिया हुआ हुआ है तो आप क्या कीजिए गांस को थोड़ा डाली यह वाली सर्फेस में ने बना दी है पानी ऐसे निकल रहा है यह पर अफ्तार फूर मीटर पर सेकिंद है और यह वाली हाइट की बात करें तो पानी से ग्राउंड जो है वो तीन मीटर की कुछ नहीं है तो आपको बहुत ही सस्ता हो जाएगा और आपको यह इंगल आपको 60 दिया हुआ है और यह 30 होगा आप प्रोजेक्टाइल का सवाल हो ग यह से क्वा निगुंस जीगल निदीप्लस हाप टी स्क एकसला्रेशन भाएगी जी यह जाएगी मानस जी तो यह नीचे की तरब आ रहा है तो मानस थीन U T है ना कौनसी डिट्रेक्सर में वर्टीकल में कौनसा वाला U T आ जाएगा साइन वालाया तो 2t minus of 10 by 2t square, इस quadratic को solve करिएगा न, तो आप पाएंगे 2 plus minus, ये क्या आ रहा है, 4 plus 4 into 5 into 3, मदो quadratic solve करना आता है न, असी थरा चारे लगा के, negative ओ नहीं सकता time, तो positive वाला case लेना, ये 2 plus 8 divided by 10 आएगा, solve करिएगा, तो 1 second आएगा, है न, काम की बात ये थी, क्या आपको जी effective जो है, वो क्या लेना है, प्रेसर बढ़ जाएगा, हाई, इस बढ़ नीचे लग रहा होगा, तो answer आपको time ही मिकालना था न, कि कब गिर जाएगा, तो answer आपका 1 second हो जाएगा, 1 answer है, हाई, आगे बढ़ते है, सवाल नमबर 4, सवाल नमबर 4, सवाल नमबर 4, सवाल नमबर 4 को, अगर आप देखिएगा, सवाल नमबर 4 को अगर आप देखिएगा, तो आपको कुछ जानकारियां दी गई है, कि भाई, capacitor जो है, वो energy को emit कर रहा है, flash में, और power दी गई है, कितने time तक flash चल रहा है, energy कितना emit होगा, E is equal to power into time है, तो power आपको सवाल में 270 into 10 की power 3 दी हुई है, time 165 है, तो यह आपके पास 400 Joule आ जाएगा, अब आपको बोल रहा है, 95% जो है, वो energy जो effective है, मतलब कितनी रही होगी, यह उसका 95% रहा होगा, और इसनल जो energy रही होगी, उसका 95% यानि कि 0.95 जो है, वो आपके पास कि कितना आ गया है, वो आपके पास आ गया है, मतलब जो है यह वो आपको, capacitor के अंदर, जो आपको E दिया हुआ, यहाँ से जो capacitor के energy, E की value आप में निकाल दीना, 400 divided by 0.95, इसको solve करिएगा, तो यह value आ रही है, 421 Joule, यह कहां पे capacitor में, है न, energy, तो सस्ता होगा, इसको आप लिख सकते हैं, क्या लिख क्या लिख सकते हैं, 84 into 5 plus 1, तो य सस्ता सवालता, पड़ियासने से आप calculation करके आगे, बढ़ सकते हैं, जैसा यह बोल रहा है, power in time कर दिजी, energy मिल जाएगा, फिर से बोल रहा है, 0.95% है, तो यहाँ से capacitor के energy मिलगी, उसको लिखना ही चो है, चलिए वाइसा, आगे पढ़ते हैं, सवाल नमबर 5 की तरफ, सवा अगे आट्रोनेट जो हैं, वो R2 पे हैं और धर्ती बात रहा है, देखिए, यहाँ से R2 पे यहाँ पर एक astronaut घूम रहा है, और R1 की दूरी पर कौन घूम रहा है, भाइसा, astronaut is a complete orbit, out of the celestial body, moving in in lower orbit, यहाँ कोई celestial body घूम रही है, यह भाइसा आप गूम रहे हैं, तो कोई भी जानते हैं, orbital velocity होती है, आपकी GM divided by R होती है, वो R आपकी यहां से दूरी होगी, तो माल लेजिए, इसका radius R2 है, तो इसका radius आपका R1 आजाएगा, तो अगर आप ध्यान से देखिएगा, velocity of astronaut है, वो आपके लिए आजाएगी GM divided by R2, और वैसी अगर velocity of celestial body, अगर मैं बात करू तो यह velocity of body जो है, वो आपके लिए under root of GM divided by R1 आजाएगी, कुछ information अगर देखें, तो यहां पे आपको velocity of astronaut minus velocity of body and relative velocity आपको दी लिए 5, तो यहां से अगर आप ध्यान से देखेंगे, और आपको साइज velocity of astronaut जो है 5000 दी हुई है, तो यहां से velocity of body जो होगी, वो आपके लिए क् जाएगी, है ना, velocity of astronaut minus velocity of body, तो velocity of astronaut आपको यह दी लिए है, तो आप क्या निकाल सकते हैं भाईसा, आप velocity of body यहां पे निकाल सकते हैं, बिस बिल्कुल नहीं निकाला जा सकता है, तो आरवन वाले भाईसाब की velocity कितने ही होगी, सवाल में पढ़ी है, आपके लिए बोडी सब्सक्राइब की आपको पांच जार दी हुई है, तो velocity of body है, है कि नहीं है, सस्ता हो गया नहीं, यह दिया हुआ सवाल में, भाईसाब अब सब्सक्राइब कर रहा है, velocity of body minus velocity of a with respect to velocity of a minus velocity of b, अब आप ध्यान चे देखिएगा, अगर आप ध्यान चे देखिएगा, यह value पता है, तो r1 और r2 निकाल देंगे, मतलब यह value पता है, यह value पता है, जी पता है, हम पता, तो r2 और r1 नहीं निकाल सकते हैं, सवाल में आप से पूछा है, r2 minus r1, r2 minus r1, तो r2 वो कहां से निकाल सकते हैं, यहां से, r2 निकालना है, तो gm divided by velocity of a student से, वो कर दीजिए, क्या r1 चाहिए, तो gm divided by velocity of body का square कर दीजिए, यानि कि 5 जाल, 5 का square कर दीजिए, तो यह value अगर आप जहां पर g डाल देते हैं, और m डाल देते हैं, तो यह value जो आपको solve करके आती भी दिखाई दे रही है, वो around around 32 km आती भी दिखाई जरी, कितनी दिखाई जरी, 32 km है, भाई बो आई आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 6 की, सवाल नंबर 6, सवाल नंबर 6 में क्या है, अगर आप ध्यान से देखिएगा, तो यह जो है, यहाँ पे पूली है, और यहाँ पे जो मास है, वो M2 है, और यहाँ पे मास जो है, वो M1 है, अब अगर आप ध्यान से देखिए, तो मतलब जो है, आप निकाल लगते हैं, भाई सवाल है, आप से क्या निकालना है, पूछा है, तो भाई इसको बढ़ा मान लहते हैं, एक्सलरेशन ए, यह तो बेल्यू क्या आएगी, वेल्यू जो इसको जबाब करिएगा, तो डेल्टा आपका M1 माइनस M2 डिवाइड़ बाई आपके पास क्या आजाएगा, M1 माइनस M2, और दूसरे वाले कि अगर बात करिएगा, तो उसमें आजाएगा, डेल्टा M1 प्लस M2 डिवाइड़ बाई M1 प्लस M2, लेकिन आप से क्या पूचा गया है, आप से मतलब जो है, एरर पूची गई, यह क्या पूची गई, एरर, तो माइनस वाले कि प्लस मतलब, डेल्टा G by G, G को किसे में बेजर किया है, 0.01, तो 0.01 इसका हो गया है, और यह 9.80 को दिया हुआ है, 0.4 डिवाइड़ बाई 60, प्लस 0.4 डिवाइड़ बाई, 175 इंटू 5, मैं लोग यह क्ल्कुलेशन देख लें, सॉल्ट करने पे यह वेल्यू कितनी आ रही, 1.5 अगर आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से अगर आप देखेंगे, तो यह 0.4 का है गया है, क्योंकि यह जो डेल्टा होगा, वो इन दोनों का सम हो जाएगा, डेल्टा M1 ग्लस डेल्टा M2, इसमें 2 दिया हो, इसमें 2 दिया हो, कि हमने क्या कर दिया है, इसको कर दिया है मतलब 0.4.4 अब M1 माइनस M2 की बात अगर आप करिएगा तो M1 माइनस M2 जो है वो 103 में से 43.5 पर टाद दीएगा है कि नहीं है ना तो दूसरे वाले केस में क्या होगा मैंने का 13 मैं 43 एड कर दीचिए तो आपका क्या आजाएगा वह आपका मतलब जो है वह यह आजाएगा मतलब 175 आ रहा होगा यह 60 आ रहा होगा डेल्टा यह आएगा इंटू आप जो है 100 कर दीचिएगा तो मिल जाएगी है कि नहीं होद बढ़िया वाइसा पहुती तांगा 170 कि इतना आ रहा है जोड दीचिए भाई 147 147 147 147 147 तो अगर आप ध्यान से देखिएगा ध्यान से अगर परेदेगे गा और एक ही वेलिए कि इतने आएंगा मन की वेलिए आपको दी हूई है 103 और यह परसेंटेस में बाद कर दीचिए यह सोल करके मन परसेंट आ रहे लेकितना परसेंट आ है कितना फॉन परसेंट और है सब्स्ता सब्स्वार्थ बहुत अव्त अभरी चीज़ कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 6 की पाल सवाल नंबर 7 सवाल नंबर 7 को अगर आप ध्यान चे देखिएगा सवाल नंबर 7 इंक्लाइन प्लेन है और इसका इंक्लिनेशन आपको दिया हुआ 30 कितना दिया हुआ 30 डिग्री दिया हुआ इसके उपर एक ब्लॉक रख लखा हुआ इसका मास से 1 केजी और म्यू चार्ज आपको 0.01 दिया हुआ है और इदर की तरफ फील्ड जो है वह आपके लिए 100 वोल्ट पर मीटर है 100 वोल्ट पर मीटर है और यह वाले हाइट आपको 1 मीटर दिया हुआ है गी नहीं है तो अगर यह एल है तो यह आपको ल साइन धीटा दिया हुआ तो बड़ा बाइच्व इक उसक्ता सवाल है मतलल इस पे क्यों टूई इधर की तरफ लग रहा होगा तो यह एंगल 30 डिग्री हो गया जिसका एक कंपोनेंट इदर आएगा एक कंपोनेंट इदर आएगा नीचे एक एंजी कॉस्टीटा इदर आएगा एंजी साइन धीटा इदर आएगा है की नहीं तो नॉर्मल आपका एक इधर वाले कंपोनेंट पॉर्मल और चीज देखें वाले केस में क्या कि ललबॉर लग रहा होगा तो वाले दो फो दो फोर से हैंच आट इस More나 यह वाला प्लस हाफ एक स्कुर्ण एक स्कुर्ण करें तो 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 इस आप समझ गहां ना मतला यह होगा क्या एक्सलरेशन में सिधा लिख रहा हूं नीचे खीजना वाला फोर्स आजाएगा माइनस आपके पास म्यू और एक तो आजाएगा आपका क्या लिखिएगा एक तो लिखिएगा एक स्कुर्ण तर हो आपको क्या दिया और एक इक वेलियर जो यहां से क्टना आपको दिखाई दे रहा होगा एक सी वेलिव आपको फूर राप्त है तो अरफ यही आप दिकाई डिकाईगा सब्सक्राइब को यह बहुत था सवाल नंबर सेवन हमको लगता है यह बढ़ी आसानी से कर लेते आई आगे पढ़ते हैं बढ़ी आप देखेंगे तो यह आपको याद होगा कि आपने एक डिस्प्लेस्मेंट मेथड के बारे में बात करते हैं जब आप फूकल लेंद दिका मानते हैं कि यह जो है वह आपकी दूरी होती है capital D और यह वाला दो होती है जिसके corresponding आपको real image यहां पर बंती वरी दिखाई देती है मान लिजे कि यह वाला X है तो यह वाला आपके लिए क्या हो जाएगा डी माइनस X हो जाएगा डी माइनस X हो जाएगा अब आप जोड़ी capital D माइनस X है है ना अब आप ध्यांत से देखें तो आपको magnification 2 दिया हुआ है magnification की अगर बात करें तो वो होता है V by U क्या होता है V by U इस वाले case में V कम होगी लेकिन U जाता होगा तो यह case नहीं हो सकता है 2 वाला case नहीं हो सकता है क्योंकि magnification के लिए U को small होना पड़ेगा V को बढ़ा होना पड़ेगा यहीं फर्स्ट वाला case पॉसिबल है और अगर आप ध्यांत देखें तो अगर मैं इसको X मान लिए और magnification 2 मान लिए है न मतलब magnification 2 दिया हुआ और V की value में मुझे नहीं पता है divided by U की value X मान लिए तो V की value क्या है 2X इसका मतलब यह X यह वाला खेला क्या होगा 2X होगा total कितना होगा मैंने का 3X होगा और 3X की value इसमें सवाल में दिया 3m है कितना 3m X की value क्या है 1m अब आप घ्यान से देखिएगा पहले वाले case में magnification अगर M1 है दूसरे वाले में M2 है इसका मतलब पहले वाले में आपका क्या आया होगा आपका 2 x 1 2m 2 x 2 1 इसका मतलब यह 1m यह पहले वाले कि यह one-meter गैले थो पचाक पचाक पुचा यह वाला तूभी क्या हो जाएक वान-प्लस-वन-प्लस-वन तुपिल क्या होना छिए 3 होना छिए पे एक सस्ता किसम का सवाल था कौन्स वाला सवाल नंबर यह सवाल नंबर तो इसमें भी ज़्यादा आपको कुछ कल्कुलेशन करने का कुछ ही नहीं मतलब यहां पर लाइट आके गिर रही है और अगर आध्यान से देखिएगा तो आप यह पाईएगा कि यहां पे बैटरिया है है ना जो जो कितने वोल्ट की पांच मैंकर जो इलेक्ट्रॉन यहां では रेंज भी गी है वो पांच से आठ दी गई है इसका मलब यह मैकसम आट हो सकता है इसका मलब हसान वाज़ा में क्या हुए कि जो केकी मैक्स है वो आपकी एर्ट माइनस पाय यहानी कि थ्री इलेक्रॉन बूल्ड है अब आप जानते हैं कि जो आया है energy लेके उसकी energy minus 5 इजी कर दूकेमेक्स आता है, हो तो आपका 3 electron volts आ रहा है तो जो आ रहा है उसकी energy सवाल बोल रहा है कि कि टनी है भईखिए पांच electron volts है ये 5 electron volts है और ये 3 है ोविशलि पाई की value क्या रही होगी सब्सक्राइब है तो आपको अंसर आपका तू हो जाएगा वैसे अगर आप सवाल नमर दस देखिएगा यह भी एक्तम सस्ता सवाल है कौनसा सवाल है सस्ता सवाल है और हमारे इस टेपर का भी लास सवाल तो अगर आप किये तो आप सवाल कर सकते हैं सवाल बिल्कुल आपने की यहां से ब्लॉक को रिलीज किया गया और इसे मैक्सिम क्या होगा ख्रिक्षन कहीं ही नहीं इंगी कौनसी नर्जी कम होई होगी और जब यह रूख जाएगा नहीं आजाके तो इसकी कानेटी एनरजी यहां जिगो हो जाएगी जो सारी की सारी कहा गई है स्ट्रिंग में चली गई है इसका मलब जो एनरजी कम होई है पुटेंजल एनरजी देट मस्ट इक्वल टू हाफ के को यह फिक्सन लेसे तो आपको ऐसे खेज और आपको इन पांस सब्सक्स नहीं सब्सक्राइब तो यह आपको 25 दिया गया है into x square x is the maximum elongation तो यहां पे अगर आज देखिए तो यह इदर लेगा कि आपका पास 10 हो जाएगा पांच इंटो दो अगर आपके बंचत क्लियर हो और थोड़ी सी स्पीड बढ़िया हो तो आप सारे सवाल में बढ़ी असानी से क्याल्किलेशन करके अंजाम दर पहुंचा सक्तित बाद की अपना और अपनों का खूब क्याल रखिएगा मिलते हैं पेपर टू के डिसकसिंट एट सॉल इन क्या सक्तित